दोस्तों आज हम कवर करेंगे हिस्ट्री का मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक वंश और उनके अंतिम शासक। देखिए एग्जाम में दो टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, या तो पूछ लेंगे वंश और उसके संस्थापक कौन है, जिस पर हम कंप्लीट वीडियो बना चुके हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप वो देख सकते हैं। या फिर पूछ लेते हैं वंश और उसके अंतिम शासक कौन है, जो कि आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। इस वीडियो में हम 25 प्लस वंश और उसके अंतिम शासक कवर करेंगे। अगर भाई इस चैप्टर से एग्जाम में क्वेश्चन बनता है तो 99% चांस इस वीडियो से बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा। तो स्वागत आप सभी का gk mahatmaji में। चलिए शुरू करते हैं फटाफट। पहला क्वेश्चन, गुलाम वंश के अंतिम शासक कौन थे? आपको 3 सेकंड मिलते हैं। ऑप्शन बी शमसुद्दीन कैमोर्स। देखिए गुलाम वंश के अंतिम शासक थे शमसुद्दीन कैमोर्स और गुलाम वंश के संस्थापक कुतुबुद्दीन ऐबक। देखिए दोस्तों अगर आपका ये चैप्टर कंप्लीट है तब भी आप ये क्विज टेस्ट जरूर सोल्व कीजिएगा ताकि आपको पता चले भाई आपकी तैयारी कैसी चल रही है। नेक्स्ट, खिलजी वंश के अंतिम शासक कौन थे? थोड़ा टफ हो सकता है मेरे भाई। अगर आपने चुना ऑप्शन ए खुसरो खां तो बिल्कुल सही जवाब चुना है। देखिए खिलजी वंश के अंतिम शासक तो थे खुसरो खां और खिलजी वंश के संस्थापक Jalaluddin Khilji, option D. Next, Maurya वंश के अंतिम शासक कौन थे? ऑप्शन डी बृहद्रथ। मौर्य वंश के अंतिम शासक थे बृहद्रथ और मौर्य वंश के संस्थापक option C Chandragupta Maurya. Next question थोड़ा सा टफ हो सकता है, शुंग वंश के अंतिम शासक कौन थे? जवाब दे भाई। अगर आपने चुना ऑप्शन सी देवभूति तो बिल्कुल सही जवाब चुना है। शुंग वंश के अंतिम शासक थे देवभूति और शुंग वंश के संस्थापक option B Pushyamitra Shunga. Next, Kanva वंश के अंतिम शासक कौन थे? ऑप्शन बी सुशर्मा। कण्व वंश के अंतिम शासक थे सुशर्मा और कण्व वंश के संस्थापक option A Vasudev. Next, Rashtrakuta वंश के अंतिम शासक कौन थे? ऑप्शन डी कृष्ण तृतीय। राष्ट्रकूट वंश के अंतिम शासक थे कृष्ण तृतीय और इसके संस्थापक दंती दुर्ग। नेक्स्ट, पाल वंश के अंतिम शासक कौन थे? ऑप्शन ए गोविंद पाल। पाल वंश के अंतिम शासक थे गोविंद पाल और पाल वंश के संस्थापक गोपाल। कंफ्यूज मत होना भाई। नेक्स्ट, सेन वंश के अंतिम शासक कौन थे? ऑप्शन बी लक्ष्मण सेन। देखिए सेन वंश के अंतिम शासक थे लक्ष्मण सेन। यहां से एक पॉइंट और निकलता है, जयदेव जिन्होंने गीत गोविंद की रचना की थी वो भी लक्ष्मण सेन के दरबार में ही थे। और कोई पूछ ले सेन वंश के संस्थापक कौन थे तो वो है सामंत सेन। नेक्स्ट, लोधी वंश के अंतिम शासक कौन थे? बिल्कुल इजी है मेरे भाई।
अगर आपने चुना ऑप्शन सी इब्राहिम लोधी तो बिल्कुल सही जवाब चुना है। देखिए, लोधी वंश के अंतिम शासक थे इब्राहिम लोधी और लोधी वंश के संस्थापक बहलोल लोधी। अब देखिए 1526 में पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ था वो लोधी वंश के अंतिम शासक इब्राहिम लोधी और बाबर के मध्य हुआ था। इस युद्ध में इब्राहिम लोधी पराजित होते हैं और बाबर विजयी होते हैं और इसी के साथ बाबर 1526 में मुगल वंश की स्थापना करते हैं। नेक्स्ट, पल्लव वंश के अंतिम शासक कौन थे? ऑप्शन बी अपराजित वर्मन। पल्लव वंश के अंतिम शासक थे अपराजित वर्मन और पल्लव वंश के संस्थापक सिंह विष्णु। नेक्स्ट, संगम वंश के अंतिम शासक कौन थे? ऑप्शन डी राजा प्रोढ़देव। संगम वंश के अंतिम शासक थे राजा प्रोढ़देव और संगम वंश के संस्थापक हरिहर व बुक्का। नेक्स्ट, मुगल वंश के अंतिम शासक कौन थे? जवाब दीजिए मेरे भाई, बिल्कुल लीजिए। ऑप्शन ए बहादुर शाह द्वितीय, जिसे जफर भी कहा जाता है, बहादुर शाह जफर, ये मुगल वंश के अंतिम शासक थे और इनका मकबरा है रंगून में। और दोस्तों एक कंप्लीट वीडियो, ये जितने भी मुगल बादशाह हुए हैं इनके मकबरे कहाँ हैं और इनके मकबरों का निर्माण किसने करवाया, कब करवाया, इस पर भी एक कंप्लीट वीडियो हम लेकर आएंगे। नेक्स्ट, सैयद वंश के अंतिम शासक कौन थे? ऑप्शन सी अलाउद्दीन आलम शाह। सैयद वंश के अंतिम शासक थे अलाउद्दीन आलम शाह और सैयद वंश के संस्थापक खिज्र खां। नेक्स्ट, चौहान वंश के अंतिम शासक कौन थे? ऑप्शन सी पृथ्वीराज तृतीय। चौहान वंश के अंतिम शासक थे पृथ्वीराज तृतीय और चौहान वंश के संस्थापक वासुदेव चौहान। नेक्स्ट, नंद वंश के अंतिम शासक कौन थे? ऑप्शन डी धनानंद। नंद वंश के अंतिम शासक थे धनानंद और नंद वंश के संस्थापक महापद्मानंद। नेक्स्ट, सोलंकी वंश के अंतिम शासक कौन थे? ऑप्शन बी भीम द्वितीय। सोलंकी वंश के अंतिम शासक थे भीम द्वितीय और सोलंकी वंश के संस्थापक पूछ ले ऑप्शन ए मूलराज प्रथम। नेक्स्ट, चोल वंश के अंतिम शासक कौन थे? अगर आपने सुना ऑप्शन ए राजेंद्र तृतीय तो सही जवाब चुना है। चोल वंश के अंतिम शासक तो थे राजेंद्र तृतीय और चोल वंश के संस्थापक विजयपाल। नेक्स्ट, हुण वंश के अंतिम शासक कौन थे? ऑप्शन ए मिहिरकुल। हुण वंश के अंतिम शासक थे मिहिरकुल और हुण वंश के संस्थापक तोरमाण। नेक्स्ट, गुप्त वंश के अंतिम शासक कौन थे?
ऑप्शन ए विष्णुगुप्त। गुप्त वंश के अंतिम शासक थे विष्णुगुप्त और गुप्त वंश के संस्थापक श्रीगुप्त। नेक्स्ट, सातवाहन वंश के अंतिम शासक कौन थे? ऑप्शन डी यज्ञश्री सतकर्णी। ये सप्तवाहन के अंतिम शासक थे और सातवाहन के संस्थापक option B Simuka. Next, Haryanka वंश के अंतिम शासक कौन थे? ऑप्शन बी नागदशक। हर्यक वंश के अंतिम शासक थे नागदशक और भाई संस्थापक option A Bimbisara. Next, Shishunaga वंश के अंतिम शासक कौन थे? जवाब दीजिए मेरे भाई। ऑप्शन सी नंदीवर्धन। शिशुनाग वंश के अंतिम शासक हैं नंदीवर्धन और इसके संस्थापक कमेंट्स बॉक्स में बता देना भाई, बिल्कुल इजी है, तो इसका जवाब आप हमें कमेंट्स बॉक्स में बता देना भाई। नेक्स्ट, तुगलक वंश के अंतिम शासक कौन थे? ऑप्शन डी नसीरुद्दीन मोहम्मद तुगलक। ये तुगलक वंश के अंतिम शासक है और तुगलक वंश के संस्थापक option B Ghiyasuddin Tughlaq. Next, Lohar वंश के अंतिम शासक कौन थे? ऑप्शन डी जयसिंह। लोहार वंश के अंतिम शासक जयसिंह और लोहार वंश के संस्थापक संग्राम राज। नेक्स्ट, गुर्जर वंश के अंतिम शासक कौन थे? ऑप्शन बी यशपाल। गुर्जर वंश के अंतिम शासक थे यशपाल।